स्वागत है सभी का मेरे YouTube channel पर। आज b.Ed स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, story telling method. Story telling method क्या होता है? कहानी कथन विधि। और ये क्या होती है और इसके अंदर जो इसकी मेरिट्स हैं या डीमेरिट्स हैं वो क्या हो सकती हैं या फिर सुजेशंस क्या हो सकते हैं, इस वीडियो के अंदर वो सारे के हम करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक Story Telling Method. और Story Telling Method क्या कहता है, देखिए इंट्रोडक्शन। अब इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे, पहले आपको एक स्टोरी बताता हूं। एक लड़का था, नाम था उसका हरीश। हरीश दौड़ने में बहुत तेज था और उसने बहुत सारी मैराथन दौड़ी, लेकिन कभी भी किसी भी रेस को वो पूरा नहीं कर पाया, ना ही जीत पाया और ना ही पूरा कर पाया। एक दिन उसने अपने माइंड के अंदर एक चीज सोची, आज की अगर मैराथन है तो मैं इसको पूरा करूंगा, पूरा करने की कोशिश करूंगा। उसने अपने माइंड के अंदर ये बात बिठा ली और जैसे ही मैराथन स्टार्ट हुई उसने दौड़ना शुरू किया, लेकिन उसने देखा थोड़े समय के बाद जो भी पार्टिसिपेंट्स थे वो उससे आगे दौड़ते दौड़ते जा रहे हैं और वो पीछे रह रहा है। अभी उसको लगने लगा भाई तू थकने लगा है, और वो बैठ गया, पैरों में दर्द होने लगा। फिर उसके माइंड के अंदर बात आई, नहीं तेरे को आज ये मैराथन पूरी करनी है। फिर उसने दौड़ना शुरू किया, पैरों में बहुत ज्यादा दर्द हुआ, गिर पड़ा, लेकिन माइंड के अंदर फिर वही बात आई, आज तेरे को मैराथन पूरी करनी है। फिर उठा और फिर भाई चलो मैं दौड़ नहीं सकता लेकिन कम से कम चल तो सकता हूं, और फिर चलने लगा। और जैसे जैसे चलने लगा मैराथन उसने पूरी कर ली। आज ये जो मैराथन उसने पूरी की, उसने जीती नहीं है, वो सबसे पीछे रहा है, लेकिन उसके माइंड के अंदर एक संतुष्टि थी, आज कम से कम मैराथन को पूरी कर पाया। तो Story Telling Method क्या होता है, किसी भी टॉपिक को टीच करने के लिए, पढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं कहानी का सहारा लेना। और जब कहानी का सहारा लिया जाता है तो वहां पे विद्यार्थियों का जो ध्यान होता है उस बात की तरफ ज्यादा आ जाता है। आपने, हमने, सबने अपने दादा दादी, माता पिता, बड़े जो भाई बहन हैं या रिश्तेदार हैं, उनसे कभी ना कभी कहानी सुनी होगी। कहानी सुनाने का जो तरीका है, कहानी को कहने का जो तरीका है, वो हमारे माइंड के ऊपर एक छाप छोड़ जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं, आप अभी आपके लिए इंट्रोडक्शन की अगर बात करें, कहानी क्या है, अब किसी भी टॉपिक को टीच करना है तो उसके लिए आपने एक कहानी क्रिएट की। मैं एक कहानी आपको बता रहा हूं। जैसे एक कमरा है और उस कमरे के अंदर चार मोमबत्ती कैंडल्स जली हुई हैं, चारों तरफ घनघोर अंधेरा है, चारों तरफ अंधेरा है, लेकिन एक रूम के अंदर चार मोमबत्तियां जली हुई हैं। पहली जो मोमबत्ती है वो कहती है अन्य दूसरी मोमबत्तियों से। अब वो क्या कहती है सुनिए। वो कहती है बाहर लोगों में लूट खसोट, लोगों के अंदर आपाधापी, लोगों के अंदर एक दूसरे से आगे बढ़ने की ललक इतनी ज्यादा है कि मैं इन लोगों के बीच में रहना पसंद नहीं करती, मुझे बहुत दुख होता है और मैं जा रही हूं। और वो मोमबत्ती बुझ जाती है। पहली मोमबत्ती का नाम क्या था? शांति। शांति ने क्या किया? बुझ गई। क्यों बुझी? बाहर समाज के अंदर वो जो हालात बिगड़े हुए हैं उसको देखकर ये बुझ जाती है। दूसरी जो मोमबत्ती है वो कहती है क्या, लोगों में एक दूसरे के प्रति प्रेम नहीं है, आपस में लोग झगड़ते हैं, स्वार्थ दिखाई देता है, तो मैं भी जा रही हूं, वो भी बुझ जाती है। तो दूसरी मोमबत्ती क्या है? प्रेम। फिर तीसरी मोमबत्ती दूसरी मोमबत्ती को कहती है जो जली हुई है, भाई दो मोमबत्तियां बुझ गई, मेरा जो जीवन है, मैं भी अगर बाहर देखती हूं लोग स्वार्थ के कारण एक दूसरे के साथ में गला काटने को तैयार हैं, एक दूसरे के साथ में रहना भी पसंद नहीं करते, एक दूसरे के लिए कुछ भी हो जाए मतलब आगे ही बढ़ना है, लूट खसोट अहिंसा, मतलब पता नहीं क्या क्या और हिंसा है, चारों तरफ है, पता नहीं क्या क्या चल रहा है, तो मैं भी बुझ रही हूं, और वो भी बुझ जाती है। और तीसरी मोमबत्ती का जो नाम था वो था विश्वास। अब जब चौथी मोमबत्ती की बात आती है तो एक बालक कमरे के अंदर एंट्री करता है। वो बालक कमरे के अंदर एंट्री करता है और वो देखता है तीन मोमबत्तियां बुझ चुकी हैं, उसको बहुत दुख होता है, उदास हो जाता है, रोने लग जाता है। चौथी मोमबत्ती उसको कहती है तू रोता क्यों है, अभी मैं हूं, मेरी हेल्प लेके इन तीनों मोमबत्ती को दोबारा से तू जला सकता है, तू जला सकता है। तो चौथी जो मोमबत्ती है उसका नाम क्या है? आशा।
अब आशा, अगर आप किसी भी बात में अगर आशा रखते हैं, अगर आप आशा के साथ में चलते हैं, कोई भी हम बड़ा काम करते हैं उसमें यही तो इच्छा होती है भैया फलीभूत होगा, तो आशा की मदद से विश्वास भी आ सकता है, प्रेम भी आ सकता है और शांति भी आ सकती है। बात आपकी आशा करने की है। तो यानी क्या कहता है कि कहानी में क्या होता है, किसी भी टॉपिक को बांटकर लोगों के सामने, विद्यार्थियों के सामने प्रेजेंट करना कहानी कथन विधि कहलाता है। तो इंट्रोडक्शन के अंदर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है एडवांटेजेस। एडवांटेजेस क्या है, कहानी कथन के लाभ क्या है। डेवलपमेंट ऑफ इमेजिनेशन पावर। बहुत सारी कहानियां ऐसी होती हैं जो हमारी जो इमेजिनेशन पावर है उसको डेवलप करती है, उसको विकसित करती है। अब इमेजिनेशन पावर डेवलप कैसे होगी? जैसे मान लो क्लासरूम के अंदर आप बैठे हो और आप कभी किसी हिल स्टेशन पे नहीं गए, लेकिन आपने फिल्मों में देखा है, आपने टीवी पे देखा है, आपने मोबाइल पे देखा है, आपने नेट के जरिए देखा है, और वो चीजें आप क्लासरूम के अंदर प्रेजेंट कर रहे हैं, तो 100% कह रहा हूं आपके सामने जो विद्यार्थी बैठे हुए हैं वो भी उस टाइम पे इमेजिन कर रहे हैं। तो यानी इमेजिनेशन पावर डेवलप होती है। टू मेक गुड लिसनर, कहानी कथन जो विधि होती है वो गुड लिसनर क्रिएट करती है, क्योंकि जो पढ़ाते हैं डेली रूटीन में उससे विद्यार्थी क्या होते हैं, बोर हो जाते हैं। तो जब कहानी कथन के माध्यम से आप पढ़ाते हैं तो वहां पे क्या होता है, जो लर्नर होता है उसका जो इंटरेस्ट है वो क्रिएट होता है। डेवलपमेंट ऑफ गुड क्वालिटीज, विद्यार्थियों के अंदर अच्छे गुणों का निर्वाह करना, अच्छे गुणों का निर्माण करना। शिवाजी के बारे में बताइए, महाराणा प्रताप के बारे में बताइए, जीजाबाई के बारे में बताइए, महात्मा गांधी के बारे में बताइए, सुभाष चंद्र बोस के बारे में बताइए, नचिकेता के बारे में बताइए, और कितने महापुरुष हुए हैं उनके बारे में बताइए, तो उनके कुछ न कुछ गुण आपके विद्यार्थियों के अंदर जरूर डेवलप होंगे। डेवलपमेंट ऑफ राइट एटीट्यूड, सही दृष्टिकोण का निर्माण करना। सच क्या है, झूठ क्या है, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, ये एक डेवलपमेंट होती है right attitude. Development of reasoning, तर्क शक्ति का विकास, रीजनिंग पावर मतलब बच्चों के अंदर डेवलप होती है जब आप Story Telling Method यूज करते हैं। डेवलपमेंट ऑफ क्रिएटिविटी, टीचिंग बिकम्स इंटरेस्टिंग। जब आप Story Telling Method के माध्यम से विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं तो जो आपकी टीचिंग होती है उसके अंदर विद्यार्थियों का इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है, आपकी टीचिंग इफेक्टिव हो जाती है। Increase in knowledge of language और मॉरल वैल्यूज। आज का जो समाज है अगर ये पतन की ओर गया है, आज का जो बच्चा है अगर व्यसनों की तरफ गया है, आज का जो यंग है अगर वो दुर्व्यसनों की तरफ गया है, तो उसके अंदर जो मॉरल वैल्यूज हैं वो कम हुई हैं। और मॉरल वैल्यूज कम क्यों हुई हैं? क्योंकि एक तो जो हमारे बुजुर्ग रहे हैं उनके पास में हमने बैठना बंद कर दिया। जब हम बड़ों के पास में बैठेंगे ही नहीं तब तक वो अच्छे गुण हमारे अंदर कैसे पनपेंगे। एक तो बड़ों के साथ में बैठना सीखें, अपने टीचरों के साथ में बैठना सीखें, जहां पर अच्छी बातें बताई जा रही हैं वहां पे बैठना सीखें। जहां आप अच्छी जगह बैठना सीखोगे आपके अंदर मॉरल वैल्यूज अपने आप डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो यानी ये एडवांटेजेस आप Story Telling Method की लिख सकते हैं। उसके बाद आ जाती है डिसएडवांटेजेस क्या हो सकती है। निग्लेक्टिंग द इंडिविजुअल डिफरेंसेस। आपकी पूरी की पूरी क्लास और पूरी क्लास के अंदर यहाँ पे दो बच्चे अलग मेंटलिटी के बैठे हैं, यहाँ पे दो बच्चे अलग मेंटलिटी के बैठे हैं, जैसे आप सभी बैठे हैं तो अलग अलग मेंटलिटी के हो सकते हैं। जो आपकी अलग अलग मेंटलिटी है उसके अकॉर्डिंग इंडिविजुअल डिफरेंसेस है उसको ध्यान में रख के जब टीचिंग कराई जाती है, जब Story Telling Method का यूज किया जाता है, तो यानी जाहिर सी बात है ये क्या करता है, निगलेक्ट कर देता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस को, व्यक्तिगत विभिन्नता को। डिपेंड ऑन एक्सपर्ट टीचर्स, ये डिपेंड करता है एक्सपर्ट टीचर्स के ऊपर कि वो Story Telling Method का यूज किस तरह से करते हैं। अरे कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक लिया हो, कोई भी टॉपिक लिया हो, उस टॉपिक को कहानी कथन के माध्यम से प्रेजेंट कर दो। जो आप दस बार बात बताओगे वो बच्चे दो मिनट में याद कर लेंगे। Harmful for higher classes, higher classes के लिए हार्मफुल है, नुकसानदायक है ये कहता है। लेकिन शायद अगर हायर क्लासेज होती हैं उनको भी अगर स्टोरी स्टोरी जो टेलिंग होता है, जो कहानी कथन विधि होती है, अगर उसके माध्यम से पढ़ाएं तो वो भी कुछ ना कुछ वहां से सीख लेते होंगे। लेकिन यहाँ पे ये कहता है कि harmful for higher classes, teacher centred, but depend तो टीचर्स के ऊपर ही करता है क्लासरूम के अंदर स्टोरी टेलिंग। प्रोजेक्ट भी दिया है विद्यार्थियों को आपने लगा दिया, प्लेवे मेथड है विद्यार्थियों को लगा दिया आपने, लेकिन स्टोरी टेलिंग स्टोरी टेलिंग तो टीचर्स नहीं करनी है। Not useful for every topic, her topic के लिए ये यूजफुल नहीं है। जैसे मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स में कुछ टॉपिक ऐसे होंगे जो मान लो आपने बोर्ड के यूज करना है, ऑडियो विजुअल का यूज करना है, तो वहां पे Story Telling Method यूज नहीं हो सकता।
नो क्लियर वॉइस, अगर आपकी जो वॉइस है वो क्लियर नहीं है, अगर आप यहां पढ़ा रहे हो और लास्ट बेंच पे अगर 20 बच्चे, 10 बच्चे, 5 बच्चे, 2 बच्चे अगर लास्ट में बैठे हैं तो वहां तक आवाज जानी चाहिए, ऐसी टीचिंग हो। तो ये कहता है डिसएडवांटेज हो सकती है। उसके बाद points to be remembered while telling story, कुछ पॉइंट है जब भी आप Story Telling Method का यूज करें उन पॉइंट्स को ध्यान में रखें। Presenting in a logical manner, interesting and creative, मतलब इंटरेस्टिंग हो और क्रिएटिव वे में आप प्रेजेंट करें। प्रॉपर एनवायरनमेंट, पहले कोई भी Story Telling Method है अगर आपने यूज करना है Story Telling Method तो पहले क्लासरूम के अंदर एनवायरनमेंट क्रिएट कीजिए। उसके बाद मेंटल लेवल, मेंटल लेवल देख लीजिए बच्चों का मेंटल लेवल क्या है। Voice of the teacher, teacher की जो वॉइस है वो कैसी होनी चाहिए, अगर वॉइस कम है तो आप माइक वगैरह का यूज कर सकते हैं। लैंग्वेज, लैंग्वेज आप क्या यूज कर रहे हैं, अगर विद्यार्थी बैठे हुए हैं, स्टूडेंट बैठे हुए हैं तो उनके लिए सरल और स्पष्ट जो लैंग्वेज है वो यूज की जानी चाहिए। तो points to be remembered while telling story. तो ये था प्रिय विद्यार्थियों आप लोगों के लिए एक छोटा सा टॉपिक। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करके जरूर जाएं। Thank you.